हेलो बच्चों, आज हम ANALYTICAL PARAGRAPH WRITING देखेंगे जो कि इस बार 2021 के सिलेबस में नया जोड़ा गया है, नया क्वेश्चन आएगा और जो कि पाँच नंबर का होगा। तो हम ANALYTICAL PARAGRAPH WRITING होता क्या है ये हम आपको वर्बली समझा दें कि देखिए एनालिटिकल माने होता है कि एनालिसिस करना। आपको वहाँ पर एक चार्ट दिया जाएगा, चाहे वो हिस्टोग्राम के रूप में हो, चाहे वो बार ग्राफ हो, चाहे वो पाई चार्ट हो, किसी भी तरह से आपको, या फिर हो सकता है सिंपली एक आपको टेबल दे दी जाए, उसमें कुछ डेटा वो देंगे जिसको आपको एनालिसिस करना है, ठीक है। तो वो जो है उसको एनालिसिस करके आपको 100 टू 120 वर्ड्स जो भी वहाँ पर वो लिख के देंगे, जितने वर्ड्स की लिमिट देंगे, आपको उसमें उस पर्टिकुलर डेटा को डिस्क्राइब करना है, ठीक है। तो ये ANALYTICAL PARAGRAPH WRITING कहलाएगी, ठीक है। तो I am repeating कि जो भी आपको डेटा मिले, चाहे वो हिस्टोग्राम के रूप में हो, चाहे वो पाई चार्ट के रूप में हो, चाहे वो बार ग्राफ के रूप में हो, चाहे वो लाइन चार्ट हो, किसी तरह से भी, या फिर टेबल बना के उन्होंने दिया हो, जो भी डाटा मिलेगा आप उसको एज it is, कोई भी अपनी फिगर अपनी तरफ से नहीं जोड़नी, कोई अपना पर्सनल ऑब्जर्वेशन नहीं देना है, और उसको गिवन जो, जो भी वर्ड की लिमिट्स दी जाएगी हंड्रेड टू वन ट्वेंटी ज़्यादातर हो, होगी, तो उसमें उसको डिस्क्राइब करना, ठीक है। तो आज हम उसका सबसे पहले फॉर्मेट चेक करेंगे कि फॉर्मेट क्या होता है, कि फॉर्मेट ऑफ ANALYTICAL WRITING में हम सबसे पहले क्या दिखाएँगे। तो देखिए, सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन होता है, और इंट्रोडक्शन में हम इंट्रोडक्शन में जो भी आपको दिखाई दे रहा है कि डा-, डेटा जो है आपको जो दिया गया एग्जाम में वो किस बारे में है, वो उसको बस एक या दो लाइन में आपको डिस्क्राइब करना है। देखिए यहाँ पर मैंने लिख भी दिया कि एक्सप्लेन इन वन और two lines the subject of the given data और चार्ट, जिस चीज़ के बारे में है वो आपको सिर्फ एक या दो लाइन में डिस्क्राइब करना है। जैसे कि अगर हम आपको एग्जाम्पल सिर्फ बोल दें, और इसके मैं एग्जाम्पल्स आपके आगे लोड भी कर दूंगी कि जैसे कि अगर हम ये मान लीजिए कि आप यहाँ पर एक हम, अ, आपको क्वेश्चन हो कि the chart depicts the type of activities that teenagers like to get involve in during their free time, कि चार्ट में उन एक्टिविटीज़ को दिखाया गया है मान लीजिए कि जिसमें जो टीनेजर्स होते हैं वो अपने फ्री टाइम में जिसमें ज़्यादातर इन्वॉल्व रखते हैं अपने आप को, ठीक है। तो हम ऐसे लिखेंगे कि द और इस कि the chart depicts the type of activities that teenagers like to get involve in during their free time, है ना। मैं आगे आपको एग्जाम्पल भी दिखूंगी। फिर उसके बाद बॉडी आती है, तो बॉडी में जो कुछ भी आपको, अ, अ, जो भी डेटा मिला हुआ है उसको डिटेल में डिस्क्राइब करना है। देखिए हमने लिखा हुआ है कि explain in detail what the given chart, chart और डेटा is about, describe और कंपेयर और कंट्रास्ट चार्ट विथ करेक्ट फिगर्स और प्रोमिनेंट फिगर्स। मान लीजिए अगर दो चीज़ों में आपको कंपैरिजन करना है, दो चीज़ों के बारे में डिटेल दी हुई है तो आपको उस दोनों को कंपैरिजन करना है। मान लीजिए किसी, कोई किसी चीज़ की सेल दिखाई गई है, है दो चीज़ों में सेल है, तो आपको उसके जो जो भी डिफरेंस दिख रहा है, जो प्रोमिनेंट चीज़ें हैं, मान लीजिए प्रोमिनेंट का मतलब जो मुख्य मुख्य आपको चार्ट देखते ही पड़ पड़ रहा है कि दिखाई दे रहा है कि एक ग्राफ बहुत ऊँचे गया है, फिर किसी चीज़ की सेल यानी कि इसका मतलब बहुत ज़्यादा हो गई है, और कुछ साल का जो अगले साल में या फिर किसी पर्टिकुलर साल में उसकी सेल बहुत कम हो गई है, तो ये आपको ये प्रोमिनेंट बात है कि किस साल में सेल इतनी बढ़ी और किस साल में कम हुई। तो इस टाइप की प्रोमिनेंट चीज़ें आपको दिखानी होंगी उस चार्ट में। देखिए फॉर एग्जांपल मैंने लिखा है कि prominent figures like the smallest figure और द हाईएस्ट फिगर, है ना, मान लीजिए, तो ये प्रोमिनेंट हुआ। इस तरह का आपको कुछ भी उसमें जो प्रोमिनेंट दिख रहा है आपको वो एक्सप्लेन करना है और डिटेल में करना है और पूरा ट्रेंड समझाना है। और कंक्लूजन में gist of the given data, यानी कि आपको जो भी आपने एनालिसिस किया उसको बहुत शॉर्ट में लिखना है। अब बात ये आती है कि हम इनको लिखेंगे कैसे, तो इंट्रोडक्शन जैसे कि एक या दो लाइन में आपको लिखना है, तो इसके लिए मैंने आपको को कुछ पॉइंट ही दे दिए कि वो जिस चीज़ के बारे में भी चार्ट आपको डिपिक्ट कर रहा है, दिखा रहा है, जिसका एनालिसिस करना है, तो आप उसको ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं कि द चार्ट डिपिक्ट्स लाभ लाभ लाभ। जैसे आपने अभी एग्जाम्पल दिया कि the chart depicts the type of activities that teenagers like to get involve in during their free time, है ना। और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि द डेटा या फिर चार्ट डिस्क्राइब्स अबाउट, और फिर जो भी आपके क्वेश्चन में मैंने अभी पढ़ा था वो भी आप लिख सकते हैं। द आप तीसरा ढंग है इसको लिखने का, the data given provides information about, और फिर जो भी क्वेश्चन है आप आगे लिख दीजिए। इसको चौथा लिखने का तरीका है द चार्ट डेटा शोज. The पांचवा है द चार्ट डेटा, अगर आपको मालूम है कि वो पाई चार्ट है कि लाइन लाइन ग्राफ है कि हिस्टोग्राम है, अगर आप अच्छी तरह से समझते हैं तो आप उस पर्टिकुलर का चार्ट का नाम भी दे सकते हैं कि वो बार ग्राफ है कि लाइन ग्राफ है कि, कि हिस्टोग्राम है कि पाई चार्ट है, तो आप ऐसे पर्टिकुलर नाम लिख के भी उसके आगे इलस्ट्रेट लिख सकते हैं। The chart data reveals, reveals होता है प्रकट करना, है ना। द चार्ट डाटा आपको रिवील करता है, प्रकट करता है, और लाभ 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 जो भी क्वेश्चन है आप उसको लिख लिख सकते हैं। द सर्वे कंडक्टेड, अगर आपको क्वेश्चन में ऐसे मिल रहा है कि किसी सर्वे की रिपोर्ट आप उन्होंने आपको ग्राफ डे, डेटा के रूप में दी है, तो आप द सर्वे कंडक्टेड सबसे बेस्ट ऑप्शन तब रहेगा। और इसके बाद आप अपने क्वेश्चन में ही आपको इसके लाइन जो एक दो लाइन और लिखनी है कि किस चीज़ के बारे में वो डेटा, वो आपको मिल जाएगा वहाँ से। तो क्योंकि हर बार आप अगर एक ही लाइन लिखेंगे तो वो सही नहीं लगेगा, तो आपको लाइन बदल बदल के लिखनी आनी चाहिए। और हमको मालूम है कि इंट्रोडक्शन एक या दो लाइन का है, तो अगर हमने इतने वर्ड आपको दिए आप इनमें से कुछ भी लिखेंगे तो आपका अच्छा रहेगा। और थोड़ा सा आपको अपना कॉमन सेंस भी यूज़ करना होगा वहाँ पर कि किस बारे में लिखा है, तो सोच समझ के लिखिएगा, ठीक है। अब आगे देखिए इसका बॉडी, ठीक है। अब बॉडी लिखने के लिए आपको हम कुछ वर्ड्स दे रहे हैं, जैसे कि अगर मान लीजिए कोई फिगर, ये अब मान लीजिए किसी चीज़ की सेल है या फिर किसी की बर्थ रेट है या फिर डेथ रेट है, कुछ भी आपको जो डेटा शो कर रहा है वो इंक्रीज़ कर रहा है, है ना, उसमें वो बढ़ता जा रहा है, तो आपको इंक्रीज़ जो हो रहा है, जो कुछ भी ग्राफ आपका, उसको दिखाने के लिए तरह तरह के वर्ड यूज़ करने आने चाहिए। तो मैंने आपको लिए कुछ वर्ड्स लिखे जिनमें कि आप उन वर्ड्स को डाल के अपना जो है डिस्क्रिप्शन एनालिसिस जो है बहुत अच्छी बना सकते हैं। जैसे देखिए, if the graph और चार्ट is going up, अगर ब, जो, जब उसमें बराबर जो है चार्ट का ग्राफ बढ़ता जा रहा है तो आप उसको लिख सकते हैं। उसके लिए इंक्रीज को दिखाने के लिए सोरिंग, है ना, सोरिंग होता है कि ये सब सिनोनिम्स हैं एक तरह से। ये सोचिए कि इंक्रीज के पर्यायवाची हैं। रेट्स, है ना, अगर आपको दिख रहा हो कि फिगर इस साल में इतनी थी 2005 में और 2010 में उसकी सेल डबल हो गई, तो राइजिंग लेवल, डबल्ड, है ना, और किसी पर्टिकुलर टाइम पे पहुंच के उसकी सेल जब जहां सबसे हाई पर पहुंची हो तो उसके लिए आप पीक्ड वर्ड यूज़ कर सकते हैं, है ना। कहीं सेल जो है बहुत ही तेज़ी से डबल हो रही है तो उसके लिए रैपिडली डबल्ड, है ना, बहुत तेज़ शूट अप कर गई सेल तो स्काई रॉकेटेड, है ना, सेल ग्रो कर रही है, ग्रोइंग, इंक्रीज्ड, है, इंक्रीज्ड इनॉर्मसली, है ना, ये सब पैटर्न ऑफ ग्रोथ क्या है, ये सब वर्ड्स रेज, या फिर अगर आप पास्ट टेंस में लिखे हैं तो रेज्ड, बूस्टेड, राइज, ये सब वर्ड जो है किसी चीज़ की भी अगर ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है तो उन सबको दिखाने के लिए आप ये सारे वर्ड यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह अगर आपको डेटा ये शो कर रहा है कि किसी चीज़ की सेल या बर्थ रेट या डेथ रेट जो कुछ भी है वो कम हो रहा है, है ना, वो बार ग्राफ या फिर हिस्टोग्राम जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है, तो उस डाउनफॉल को दिखाने के लिए आप डिक्लाइंड या फिर डिक्लाइनिंग, है ना, स्टार्ट टू फॉल, जहाँ से वो अब गिरना शुरू हुआ, जहाँ से वो bar graph, decrease, drop down, है ना, डिक्रीज, परसिस्ट, ये सब वर्ड आप यूज़ करके उस डाउनफॉल को कि वो आ, दिखा सकते हैं, ठीक है। इसी तरह आपको मान लीजिए दो या तीन चीज़ों में कंपैरिजन दिया गया है तो आपको कौन-कौन से वर्ड आपको उस कंपैरिजन को दिखाने में यूज़ होंगे वो मैंने लिखे हैं यहाँ पर। देखिए, to show comparison between two और other things use words in comparison to. अगर हमें दो चीज़ों के बीच में कंपैरिजन दिखाना हो तो हम लिखते हैं इन कंपैरिजन टू this, है ना, ऐसे करके अपनी जो भी डेटा लिखा है वो आगे हम दिखा सकते हैं। इन कंट्रास्ट विद, है ना, यानी कि आपको दो चीज़ों में काफ़ी डिफरेंस दिख रहा है, दिखा रहा है तो इन कंट्रास्ट विद यूज़ कर सकते हैं। वाइल, है ना, कि इसमें ये था, वाइल दूसरे डाटा में ये दिखाया गया है। When it comes to, similarly, on the other hand, on the contrary, but in the opposite case, as opposed to, striking difference. Striking difference जो बहुत ही आपको बिल्कुल स्पष्ट डिफरेंस दिखाई दे रहा हो वो दिख रहा हो तो आप स्ट्राइकिंग डिफरेंस वर्ड यूज़ कीजिए। बिटवीन the two और थ्री, जो कुछ भी हो, तो ये सब वर्ड्स जो है आपको कंपैरिजन दिखाने के लिए काम आएंगे। इसी तरह कुछ मैंने अदर वर्ड्स करके लिख दिया है, जैसे कि सिचुएशन कुछ भी हो सकती है कि आपको डेटा मिला है और आपको बहुत ही फ्लक्चुएट करा है कि गा, गा, बार ग्राफ या फिर जो भी लाइन है वो कभी ऊपर जा रही है, कभी नीचे जा रही है, कभी ऊपर जा रही है, कभी नीचे जा रही है, तो इसको कहते हैं कि फ्लक्चुएट कर रही है, है ना। तो आप उस उस टाइप के पैटर्न को दिखाने के लिए फ्लक्चुएट वर्ड यूज़ कर सकते हैं। इरेटिक देख सक, erratic use, erratic word use कर सकते हैं, जिसका मतलब होता है कि not regular, है ना। आपने कभी कभी अगर आपने किसी का ईसीजी देखा हो, है, जिसके जिसके हार्ट में प्रॉब्लम होती है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, तो देखिए कितना काफ़ी इरेटिक दिखाता है जिनको हार्ट में प्रॉब्लम होती है ना, कभी ऊपर नीचे ऊपर नीचे, तो ये सब चीज़ें इरेटिक कही जाती हैं। इसके लिए इसको इस सिचुएशन को दिखाने के लिए इरेटिक वर्ड यूज़ किया जाता है। अगर कोई पोजीशन जो है लगातार एक सी बनी हुई है, आपको बार ग्राफ ये शो कर रहा है कि, या फिर जो भी आपको गिवन डेटा है कि स्टैगनेंसी बनी हुई है, कि सेम सी सिचुएशन बनी हुई है, कोई खास फ़र्क नहीं आया, तो आप वर्ड उसके लिए यूज़ होता है स्टैगनेंट, है ना, या फिर स्टैगनेटेड आप यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह कुछ हल्का सा डिफरेंस आया तो आप उसके लिए स्लाइटली वर्ड यूज़ कर सकते हैं, हैं ऑलमोस्ट सेम है, है ना, तो उसके लिए को कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं, ऑलमोस्ट सेम ही है। तो अगर हमें इस टाइप की सिचुएशन दिख रही है तो हम ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट इक्वल टू, लगभग लगभग बराबर है, है ना, वेरी क्लोज टू, है ना, कि वेरी क्लोज टू जो भी आपका डेटा दिया हुआ कि जिसके नज़दीक हो तो वो उसके आगे आप लिख सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली, रफली, ऑन एन एवरेज, the highest और the lowest, है ना। अगर कोई प्रोमिनेंट पॉइंट आपको दिखाना है तो the highest, यानी कि सबसे जो पीक पे पहुंची हुई है कोई चीज़ है, तो जहाँ पर बार आपको दिखा रहा है तो आप उसके लिए हाईएस्ट, और जो सबसे नीचे दिखा रहा है तो लोएस्ट, है ना, ये सही यूज़ कर सकते हैं। आप अगर बस आपको यही बात का ध्यान रखना है कि जो भी आप ट्रेंड यूज़ करें वो सेम हो, है ना। अगर मान लीजिए आप उसको परसेंटेज में दिखाने में ईजी है आप, आपके लिए उस ग्राफ का एनालिसिस करना है, परसेंटेज में आप ज़्यादा अच्छी तरह दिखा सकते हो, तो twenty five percent of this, है ना, twenty five, four percent of this, तो ये सब वर्ड यूज़ कीजिए। अब ये नहीं कि कभी कहीं आप रेशियो में दिखा रहे हैं, कहीं आप परसेंटेज में दिखा रहे हैं, है ना, तो वो गलत हो जाएगा। एक ही चीज़, एक ही टर्म यूज़ कीजिएगा। कोई किसी किसी के परसेंटेज आसपास है, बिल्कुल ही लगभग लगभग सेम है, तो close to dash dash dash, मतलब मान लीजिए एग्जाम्पल की किसी चीज़ का परसेंटेज आठ परसेंट के पास है, साढ़े सात परसेंट है या फिर सात परसेंट है, तो हम लिखेंगे क्लोज टू एट परसेंट, है ना, ऐसे। और अगर आप रेशियो में दिखा रहे हैं तो वन थर्ड ऑफ it, है ना। इनकंसिस्टेंट, प्रिडिक्शन, प्रिडिक्शन होता है कि अगर किसी चीज़ को आपको ग्राफ को देख के उसको प्रिडिक्शन करने के लिए कहा जाए कि आपको एनालिसिस क्या कहती है कि अगले आगे आने आने वाले साल जो होंगे उसमें ये ग्राफ ऊपर की तरफ जाएगा कि नीचे जाएगा, आप प्रिडिक्ट कीजिए, है ना। प्रिडिक्शन होता है कि आप भविष्यवाणी कीजिए, तो ये प्रिडिक्शन का मतलब समझना आना चाहिए। इसी तरह कॉन्क्लूजन, जब हम अपने एनालिसिस को ख़त्म करेंगे तो पैराग्राफ बदल के कॉन्क्लूजन में कौन-कौन से वर्ड यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपने जो भी एनालिसिस की तो आपने इन ए नटशेल, क्योंकि हमें कॉन्क्लूजन में बहुत ही प्रोमिनेंट चीज़, बहुत जिस्ट देना पड़ता है, समरी देनी पड़ती है, तो हम उसके लिए ये सब वर्ड यूज़ कर सकते हैं कि in a nutshell, in brief, in all, therefore, therefore होता है सो, सो भी लिख सकते हैं, दस, इस प्रकार इन शॉर्ट, ओवरऑल हमने ये देखा, the data clearly points out कि बिल्कुल क्लियरली हमको ये दिखाई दिया। तो इस तरह ये सब वर्ड यूज़ करके आप अपने 120 वर्ड आराम से पूरे कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको जो ध्यान रखने की बात है, पॉइंट्स टू रिमेंबर में मैंने लिख दिया कि वर्ड्स लिमिट का याद रखिएगा, किसी भी एग्जामिनर को इरिटेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हंड्रेड टू वन ट्वेंटी में थोड़ा बहुत फ़र्क हो सकता है कि वन ट्वेंटी से वन थर्टी हो गए, थर्टी फाइव हो गए, लेकिन नॉट मोर देन दैट, ठीक है ना। एक्यूरेट होने चाहिए जो भी फिगर्स, आपका डेटा, जो चार्ट, जो कुछ भी मिला है आपको, जो शो कर रहा है, सेम फिगर्स यूज़ होनी चाहिए। चार्ट और ये डेटा लिखने में आप लोग को बहुत सावधानी बरतनी है। लैंग्वेज एकदम सिंपल लैंग्वेज रखिएगा, एक ही टेंस फॉलो कीजिएगा, और अगर आप पैसिव वॉइस में उसको लिखते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा। हमने पैसिव वॉइस के इसमें एक्टिव पैसिव के पूरा प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसमें से जाके सीख सकते हैं। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दीजिएगा, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दीजिएगा कि कोई भी पॉइंट जो है वो छूटे ना, है ना। और, और जो प्रोमिनेंट चीज़ें हैं, जो खास खास चीज़ें आपको ग्राफ देखते ही दिखाई दे रही हैं, सब पर सबसे पहली नज़र पड़ रही है, तो उसको ज़रूर शो कीजिएगा। और सबसे बड़ी बात, नो पर्सनल ऑब्जर्वेशन और कमेंट, है ना। नो पर्सनल ऑब्जर्वेशन और कमेंट, जो डाटा डिपिक्ट कर रहा है, दिखा रहा है आपको, आपको वही चीज़ लिखनी है, है ना। आपकी अपनी पर्सनल ऑब्जर्वेशन अगर जब तक पूछे ना तब तक नहीं देनी है, ये बातें ध्यान रखने की है। और इसके बाद मैं आपको histogram, bar chart, pie chart सबके एग्जाम्पल के संग कैसे इसको लिखना है ऐसे लिख के भी और वीडियोस लोड कर दूंगी इसी Nautiyal ma'am English Vinglish पे। So work hard, thank you, thank you so much.